वाइकम फूरीज वाइकम तो देसी फूरीज ओफिशिल तो आज मैं लेकर आया हूँ आपको फंकी बुद्दास में जो बहुत जादा पॉपिलर है डिमापूर टाउन में और यह बेसिकली अपने इंटिरियर और अपने हाई क्वालिटी खाने की वज़े से जाना जाता है क कि इनके पास बहुत सारे विराइटी की खाने हैं तो हम यहाँ पे बैठके देख रहे कि क्या क्या मंगा जा सकता है तो हमने सोचा पहले क्यों ना कुछ फ्रेश्रिंग लेमिनेट मंगा जाए तो आफ्टर टेस्टिंग भाई बहुत ही जादा रिफ्रेश्टिंग था कु हमने सोचा कि चलो यहां पी तो रहें इंटीरियर देख लेते हैं इसके बाद सोचते कि क्या क्या मंगा जाए तो मैंने और हम दोनों ने मिलके सोचा की चलो पहले क्यों ना सूप डंप्लिंग बहुत ही बढ़िया था काफी जादा टेस्टी था जूसी था इविन दो तो इसके बाद हमने सो आरी देखी सकते होगे यह यह मेरे प्लेटे सेट करने में रेडियर गया है सब देखी सकते होंगे कि मैं यहां पर सूट ट्राइ कर रहा हो कि भाई बहुत जादा बढ़िया था बहुत जादा टेस्टी था और सेगिन तिंग जो मेरे को बहुत अच्छ बहुत बढ़िया जगह है जो है जो मेरे को बहुत जादा जूते परने वाले कि इस बुड़ा का वो मेरी चान खाने आने वाला कि मैं यह सब बोल रहा हूं यह आपे ओवरॉल मैं फंकी बुद्दा को देना चाहूंगा 8 आट ओट 10 तो दू गैस चेक इड़ आउं आउट अब चेकिंग आउट फंकी बुद्दा मैं शाम को पाउच गया था टेस्टी बट्स को क्योंकि मेरे को काफी जादा रेक्मेंट आ रहा है थी कि टेस्टी बट्स में कहें क्यों ना क्यों वीडियो की जाए कि बिकॉस इस वेरी अंडरेटेट भाई बहुत जादा रहे याँ पर आपने अपकी सिकों यहां अपकी साथ आसकते हों कि बहुत जी सेटी है आपको ठूंट भी मिल जाएंगे वैएक्जम मेल जाएंगे बैग्रांग के एवाइड कीजिए बट हां जाए इनका मेनू भी दिको न्यजान्य हैं काफी चिलिखना मेनी शायाओ how'd इंडियन भी है चाइनीज भी है लोकल्स भी है तो हम नहीं सोचा कि चलो क्या-क्या मंगा जा सकता है हम दोनों डिसकस ही कर रहे थे इतने में हमारा पहला बेवरेज इस भी आ गया था जो पहला आएटम में मागा था वह था नूडल भाई बहुत जादा भड़ी आए था एक समस्ट राएटम और जो सेगें आइटम था वह था गार्लिक चिकन भाई spicy था थोरा सा लेकिन बहुत ज्यादा बढ़िया था बहुत टेस्टी था it's a must try product तो आपको try करना ही चाहिए बहुत बढ़िया डिश था वह था इसरा जो item हमने मंगाया था वो था mutton biryani जो काफी decent था मतलब इतना up to where level नहीं था but yes it will be decent you can try it no doubt in that overall मैं tasty birds को देना चाहूंगा 7.9 out of 10 so guys do check it out tasty birds and don't forget to like share and subscribe to my channel thank you very much come again